So hello everyone, Johar study tube पर आपका अगेंस्ट welcome है। तो आज के इस सेशन में हम लोग जो खोरठा व्याकरण है, खोरठा व्याकरण के चैप्टर वाइज हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने वाले हैं। और ये आप किसी भी झारखंड के ज़िला से बिलोंग करते हैं, चौबीसों में से किसी भी ज़िला से आप लोग बिलोंग करते हैं, यदि आपके ज़िला में चौकीदार की वैकेंसी निकाली गई है तो आप जो भी में से कैंडिडेट जो लैंग्वेज पेपर के तौर पर खोरठा को चूज करते हैं तो सभी का जो व्याकरण का सिलेबस है वह एक ही है। तो ये आप लोग मत सोचिएगा कि मैं साहेबगंज से बिलोंग करता हूँ, कि मैं रामगढ़ से बिलोंग करता हूँ, कि मैं गढ़वा पलामू से बिलोंग करता हूँ। तो हमारे यहाँ जो खोरठा जो क्षेत्रीय लैंग्वेज पेपर है उसमें अलग-अलग प्रश्न पूछे जाएंगे। सभी के जो खोरठा का लैंग्वेज पेपर है वह सभी का एक ही प्रश्न पूछा जाएगा, क्योंकि व्याकरण तो व्याकरण है, आप लोगों का चेंजिंग थोड़ी हो जाएगा। इसीलिए सभी कैंडिडेट के लिए ये इम्पोर्टेंट मस्ट वीडियो है खोरठा से रिलेटेड। यदि आप चौकीदार का सिलेबस देखे होंगे तो पचास प्रश्न का जिक्र किया गया है। पचास में से यदि बात करते हैं पच्चीस प्रश्न आप लोगों के जिला से संबंधित और पच्चीस प्रश्न आप लोगों के लैंग्वेज पेपर क्षेत्रीय भाषा से संबंधित जिक्र किया गया है सिलेबस में। सो उसी को देखते हुए आज के इस सेशन से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं लैंग्वेज पेपर खोरठा का चैप्टर वाइज वस्तुनिष्ठ। सबसे पहले आज के सेशन में वर्ण परिचय को देखेंगे। नेक्स्ट सेशन में मैं आप लोगों को संज्ञा, कारक, लिंग, इसी प्रकार हम लोग बैक टू बैक सभी चैप्टर वाइज वस्तुनिष्ठ प्रश्न करने वाले हैं। और हाँ, यदि हम लोग बात करते हैं चौकीदार भर्ती की, तो इसका बहुत ही बात करें पॉजिटिव वे में न्यूज़ निकल के आ रहे हैं। बहुत ही जल्द इसके एग्जामिनेशन भी कंडक्ट करवाए जाएंगे। सो उसी को देखते हुए आप लोगों के लिए इस क्लास को, इस चैप्टर वाइज सीरीज को स्टार्ट किया जा रहा है। और इस प्रकार बहुत ही जल्द आप लोगों के झारखंड के सभी चौबीसों जिलों में ये वैकेंसी देखने को मिलेगी। और ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। इसका ग्रेड पे झारखंड पुलिस के ग्रेड पे से मैच करता है। जो जो झारखंड पुलिस में फैसिलिटीज़ दी जाएगी वही फैसिलिटीज़ आप लोग को इस चौकीदार वैकेंसी में देखने को मिलेंगी। सो जो भी कैंडिडेट यदि इस चौकीदार भर्ती को लेकर के एक पॉजिटिव सोच रखते हैं, एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ तैयारी कर रहे हैं, तो आने वाले बैक टू बैक सभी वीडियोस को आप लोग देखिएगा। आपके एग्जामिनेशन में अवश्य बहुत ही आप लोग वहाँ पे इस चीज़ को अनुभव कर पाइएगा और यही सारे प्रश्न आप लोगों को एग्जामिनेशन में भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए फाइनली आज के इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यदि हम लोग बात करते हैं प्रश्न नंबर वन की, तो प्रश्न में पूछा गया है खोरठा व्याकरण में वर्ण कर कई गो भेद है। और इसी प्रकार प्रश्न पूछे जाते हैं। यदि आप JSSC का प्रीवियस ईयर उठाकर देखें, चाहे उत्पाद पाक पुलिस हो गया जो हज़ार उन्नीस में कंडक्ट करवाया गया था, झारखंड पुलिस, झारखंड दरोगा, तो इन सभी एग्जाम में इसी प्रकार खोरठा व्याकरण से रिलेटेड बेसिक बेसिक प्रश्न पूछे जाते हैं।
खोरठा व्याकरण का यदि हम लोग बात करते हैं वर्ण परिचय की, तो वर्ण के कितने भेद है? वर्ण के दो भेद है। कौन कौन से? एक तो स्वर वर्ण और दूसरा व्यंजन वर्ण। आज की ये क्लास पहली है, जिस कारण से मैं आप लोग को ज़्यादा डिस्कशन दे दिया। नेक्स्ट क्लासेस में हम लोग डायरेक्टली प्रश्न पर उतरेंगे और बहुत ही कम समय में पूरी एनालिसिस के साथ आप लोग को ये वीडियो लेक्चर प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिना ककरो सहायता के बोलल जाए वाला, यानी कि जे स्वतंत्र रूप से बोलल जाए, जेकर में कोई दूसर वर्ण के सहायता ना लेल जाए, उ वर्ण के कौन चीज कहल जा है? स्वर वर्ण, दीर्घ स्वर, व्यंजन वर्ण की कोई ना। तो जे बिना सहायता के बोलल जाए, स्वतंत्र रूप से बोलल जाए, ओकरा स्वर वर्ण कहल जा है। अगला प्रश्न है, जोन वर्ण के बोले खातिर स्वर वर्ण के मदद लेल जाए उ कहला है। जे वर्ण के बोले खातिर स्वर वर्ण के सहायता लेल जाए तो उ वर्ण कौन ची कहला है? तो उ व्यंजन वर्ण कहला है। खोरठा व्याकरण में कई गो स्वर वर्ण कर मानी है? तो खोरठा में कई गो स्वर वर्ण कर मान है, से कि वर्ण दो गो है, कौन कौन? एक स्वर वर्ण और एक व्यंजन वर्ण। तो स्वर वर्ण के अंतर्गत कई गो वर्ण के मानी है? आठ गो वर्ण के मानी है। वो वर्ण कौन कौन है? आ, अमेकर आ, हर्षय, हर्षौ, दुर्घय, दुर्घौ, छोटी ए और छोटी ओ। तो ये आप देख सकते हैं इन चारों स्वर वर्ण का यहाँ पे खोरठा में स्वर वर्ण के अंतर्गत मानी है। नेक्स्ट प्रश्न है, खोरठा व्याकरण में कई गो व्यंजन वर्ण है? 30 गो, 31 गो, 32 गो, 29 गो। तो खोरठा में यदि बात करो ये टोटल व्यंजन वर्ण के मानी, तो कई गो व्यंजन वर्ण के मानी है? 31 गो। और कई गो व्यंजन वर्ण के मानी नखे? सात गो के मानी नखे। तो कौन कौन सात गो है जेकर मानी नखे, हियाँ से भी प्रश्न पूछल जा है। तो चलिए हम ओकरा एक देख लो। जे सात गो जे मानी नखे ओकर में पहला में यदि हम बात करो ये अंगा, ये आप लोग का हो गया मूर्धन्य। तीसरा यदि हम बात करते हैं तालब सा और ये मूर्धन सा, और तीन उधर हो गए, एक तो आप लोग का छंजोगी छा, एक आप लोग का तरा और ज्ञान। इन सातों का व्यंजन वर्ण में मान्यता नहीं है खोरठा के अंतर्गत। खोरठा में कौन स्वर वर्ण का प्रयोग ना है? तो अभी हम लोगों ने आठ स्वर वर्ण देखे, तो इनमें से कौन कौन सा उन आठ में शामिल नहीं था? एक तो ये री शामिल नहीं था और ये बड़ी ओ शामिल नहीं था, यानी कि इन दोनों का हम लोग खोरठा स्वर वर्ण के अंतर्गत प्रयोग नहीं करते हैं। खोरठा में कौन व्यंजन वर्ण के सीधे प्रयोग ना हुए हैं?
और हाँ, जे ई री है और ई री, यानी कि जे तरी एकर रूपरेखा बनावट है यह रूप में तो एकर प्रयोग ना करल जाए, लेकिन एकर स्थान पर दूसर शब्द के प्रयोग करल जाए। जैसे ई स्वर वर्ण के अंतर्गत री के हमिन यह रूप में ना प्रयोग करो, लेकिन एकर स्थान पर हर्षई री और दीर्घई री के प्रयोग करो। ये वे तरी ई जे बड़ी औ है एकरा हमिन यह रूप में जे तरी ई देखाए लागल है यह रूप में हमिन, जैसे कि औरत लिखते हैं हम लोग औरत, तो इसका बनावट, इसका जो रूपरेखा जिस प्रकार ये दिखता है उसी रूप में हम लोग नहीं इसका प्रयोग करते, बल्कि इस औ के स्थान पर हम लोग आ और उ, आ और छोटी उ का प्रयोग करते, यानी कि ये हो जाता है औरत। तो इस प्रकार आप लोग का औरत लिखाता है। उसी प्रकार खोरठा में कौन व्यंजन के सीधे प्रयोग ना करल जाए, तो अंगा और मूर्धन्य एकर सीधे प्रयोग ना करल जाए। अंगा के तो प्रयोगे ना करल जाए, एकर स्थान पर भी कुछ ककरो प्रयोग ना करल जाए, लेकिन ई जे मूर्धन्य है एकर स्थान पर ई ना के प्रयोग करल जाए। यानी कि यहे रूप जे तरी ई देखाए लागल हो वहे तरी एकरा प्रयोग ना करल जाए, एकर स्थान पर एकर प्रयोग करल जाए। जैसे हम लिखो ये करण, ककरो नाम भए गेलो जैसे कि करण या फिर कारण, तो यहाँ पे मूर्धन्य को प्रयोग हम लोग ना करके हम लोग इस ना का प्रयोग करते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। यदि आप इस यहाँ पे यदि आप लोग थ्योरी क्लासेस करना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे भी विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे प्रॉपर आप लोगों का सभी चैप्टर्स के खोरठा के जो भी व्याकरण के सभी चैप्टर है आप लोगों को थ्योरी पार्ट पहले ही आप लोगों को अपलोड यहाँ पे वीडियो प्रोवाइड किया गया है, तो आप थ्योरी सेक्शन वहाँ से कर सकते हैं कवर, और देन आप इस चैप्टर वाइज सीरीज को आप इस वस्तुनिष्ठ प्रश्न सेक्शन को कवर अप कर सकते हैं। री के जगह पर खोरठा में प्रयोग करल जाए, तो अभी हम लोगों ने देखा था ह्रस्व री और दीर्घ री, यानी कि इन दोनों का प्रयोग हम लोग जो स्वर हिंदी के अंतर्गत री पढ़ते हैं उसका प्रयोग खोरठा के अंतर्गत इन दोनों शब्दों का प्रयोग करते हैं। और ये इस जो बिंदु को हम लोग क्या चीज बोलते हैं, तो इस बिंदु को क्या चीज बोलते हैं हम लोग, अनुस्वर। और यहीं पे यदि हम लोग बात करते हैं इस चुंदी के नीचे यदि इस प्रकार आधा चांद यदि हम लोग रख देते हैं तो इसको क्या कहते हैं, इसको हम लोग चंद्रबिंदु कहते हैं। ज्ञान के ओजी प्रयोग करल जाए, ज्ञान के ओजी क्या चीज प्रयोग करल जाए, जैसे अभी हम लोगों ने पढ़ा सात व्यंजन वर्ण का प्रयोग नहीं किया जाता है, उसी रूप में नहीं किया जाता है खोरठा व्याकरण के अंतर्गत, बट उसके स्थान पर दूसरे शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो ज्ञान के स्थान पर गा का भी प्रयोग किया जाता है, गे का भी और गी का भी, यानी कि इन सभी का प्रयोग किया जाता है। जैसे हम लोग जनरली हिंदी में लिखते हैं इस प्रकार ज्ञान, बट खोरठा में इस ज्ञान के स्थान पर ये ज्ञान हम लोग लिखते हैं। ये ये खोरठा के अंतर्गत ये शब्द ठीक है और ये हिंदी के अंतर्गत ठीक है। त्रा के ओजी आवे है, देखिए त्रा, छंजोगी छा तरा, तो तरा के स्थान पर हम लोग कौन से शब्द का यूज करते हैं? तर का। जैसे यदि हम लोग बात करते हैं, कोई शब्द हम लोग ले लेते हैं तरा से जुड़ा हुआ, तरा से जुड़ा हुआ कोई शब्द, जैसे कि त्रिशूल। यदि हम लोग मान लिए ये हम लोग ये त्रिशूल लिख दिए हिंदी में, तो इसको हम लोग यदि खोरठा में लिखने होंगे तो ये तरा का प्रयोग नहीं करेंगे, बल्कि ये तर, तरा के स्थान पर तर और ये हर्षय तो वो रहेगा ही रहेगा। और ये तालब सा और मूर्धन सा का भी प्रयोग नहीं करते हैं खोरठा में। इस तालब सा और इस मूर्धन सा के अंतर्गत इस धन सा का प्रयोग करते हैं, यानी कि इस तालब सा के अंतर्गत ये हो जाएगा धन सा और ये त्रिशूल। तो खोरठा में आप लोगों का त्रिशूल इस प्रकार से लिखाएगा। तो चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने स्कोर कि आप इन 11 प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही टैकल कर सके। और स्वर्ण परिचय से यही कुछ बेसिक बेसिक प्रश्न है जो कि बार बार आप लोगों के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। कल के अब हम लोग सेशन में संज्ञा से बनने वाले प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए सेशन को यहीं पे हम लोग समाप्त करते हैं।